दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal अब आम आदमी पार्टी को मजबूत करते नजर आ रहे हैं और अपने दर्शकों को बता दें कि आम आदमी पार्टी प्रमुख arvindkejriwal ने एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा, अगर अगर आप भाजपा को वोट देंगे तो आपका क्या हाल होगा, दिल्ली वालों का क्या हाल होगा, ये दिल्ली वालों को समझना पड़ेगा, क्योंकि दिल्ली की जनता के साथ आम आदमी पार्टी जिस तरीके से जुड़ी है, उनके मजबूती के साथ खड़ी है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी जो है वो सीधे सीधे तौर पर दिल्ली के लोगों को परेशान कर रही है। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvindkejriwal ने कहा कि आप सरकार ने 10 साल तक दिल्ली के लोगों की ईमानदारी से सेवा की। इस दौरान बहुत से ऐसे काम किए जो देश में किसी अन्य सरकार ने नहीं किए। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री ने जनता से भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देने की अपील की। उन्होंने दावा किया, बीजेपी अगर दिल्ली में सत्ता में आती है तो वो आप सरकार की मुफ्त बिजली, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और महिलाओं के लिए बस यात्रा की योजनाओं को बंद कर देगी। दिल्ली के पूर्व सीएम arvindkejriwal ने कहा, यदि आप बीजेपी को वोट देते हैं तो आपको यह देखना होगा कि अपने बिलों का भुगतान करें या अपने बच्चों की देखभाल करें। दिल्ली के पूर्व सीएम ने arvindkejriwal ने आगे कहा, बिजली का बिल शून्य होगा, अब दिल्ली वासियों के लिए एक आम बात है, ऐसा कोई अन्य राज्य नहीं कर सकता। आपके सत्ता में आने से पहले तक बिजली का बिल अक्सर दस हजार रुपये तक पहुंच जाता था। उन्होंने लोगों से बढ़े हुए पानी के बिल माफ़ करने का वायदा करते हुए आपको वोट देने और उन्हें फिर से मुख्यमंत्री बनाने में मदद करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा, फरवरी में चुनाव होना है, मैं सत्ता में आने के बाद मार्च में इन बढ़े हुए पानी के बिलों को माफ़ करवा दूंगा। बता दें कि अगले साल की शुरुआत में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले arvindkejriwal लगातार पदयात्रा कर रहे हैं। आप प्रमुख के आरोपों के जवाब में प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने दावा किया कि arvindkejriwal जानते हैं कि उनकी पार्टी आगामी चुनाव हार जाएगी। वह अपनी सरकार की योजनाओं को लेकर लोगों के मन में भय का माहौल डाल रहे हैं। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि दिल्ली की जनता इस बात को समझ रही है कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में जो काम किया वो वाकई भारतीय जनता पार्टी ने काम नहीं किया, क्योंकि सीधे तौर पर बीजेपी केवल राजनीति ही करती नजर आई। और ऐसे में ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से बिजली के बिल, पानी के बिल आ रहे हैं, इससे जनता परेशान है। और अब ये भी देखना होगा कि क्या वाकई दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal पर दिल्ली की जनता एक बार फिर भरोसा करती है, और अगर करती है तो दिल्ली में क्या फिर से आम आदमी पार्टी की सरकार बनती नजर आएगी।